जय माँ मरी आप सभी को। मरही मां उपासक में आप सबका स्वागत है। आशा करता हूँ माता मेरी कृपा आप सब पर बनी रहे। नवरात्र विशेष साधना की इस जो सीरीज़ है ये चलते आ रही है और नेक्स्ट साधना जो है वो सबके लिए बहुत स्पेशल है, बहुत ज़्यादा विशेष है, क्योंकि ये साधना से आपको शिव और पार्वती दोनों की कृपा मिलेगी। मेरे हिसाब से शिव और पार्वती का सबसे अच्छा रूप है भैरव और भैरवी। भैरव भैरवी संपुटित मंत्र साधना, ये साधना बड़ी अजीब और विचरज है। आपको अनुभव इसमें भयावह हो सकते हैं और बड़े सौम्य भी हो सकते हैं, क्योंकि मेरा जो मानना है कि बाबा कभी भी अपने भक्तों को अकेला नहीं छोड़ते, बाबा हमेशा अपने भक्तों के साथ रहते हैं। इसलिए बाबा भैरव और भैरवी, क्योंकि जब बाबा भैरव क्रोध में होते हैं तो भैरवी ही संभालती है उन्हें, और जो भैरवी क्रोध में होती हैं तो बाबा भैरव ही संभालते हैं उन्हें। भैरव और भैरवी का संबंध आप लोगों ने देखा होगा, भैरव तंत्र में बहुत बताया गया है। और भैरव भैरवी एक ऐसी अवस्था है देवी और बाबा शिव की जिसमें वो परिपूर्ण होते हैं, चाहे वो अर्धनारीश्वर बोलें, चाहे वो काली और महाकाल बोलें, ये दोनों संपुटित मंत्र आपके जीवन में षटकर्म, तंत्र विद्या, मंत्र विद्या बोलते हैं ना अमृत, तो भैरव जो तंत्र में रुचि रखते हैं और भैरव जी का जो बोलना चाहिए कि आगे अनुसरण करना चाहते हैं, उनके लिए अमृत है ये। और नवरात्रि में ये साधना आपके लिए बहुत ही बहुत फलदायी हो सकती है अगर आप इसको करें। तो मैं मंत्र तो नहीं बताऊंगा, है ना, लेकिन इसका विधान बता रहा हूँ। बाजूट लेना है आपको, ठीक, बाजूट में काला कपड़ा रखना है और भैरव भैरवी का चित्र लगाना है, है ना। भैरव भैरवी का जो चित्र आपने देखा होगा, मैं आपको चित्र बता दूंगा जब आप साधना लेंगे तो वो चित्र लगाना है। वो चित्र लगा करके उसका पूजन अर्चन बताया जाएगा आपको, फूल बताया जाएगा कि फूल कौन से लेने हैं। आँख के फूल के साथ आपको लेना पड़ेगा इसमें लाल जासमन, ठीक, एक चंपा, ये फूल लेकर के आपको उसको सजाना है। चौकी स्थापना विधि बताई जाएगी, उनके आसन और दिशा कोण कैसे रखना है ये बताएंगे। भोग पूरा सात्विक रहेगा, तामसिक कुछ भी भोग नहीं रहेगा। सात्विक भोग पूरा बताया जाएगा आपको, सात्विक भोग रखना है। गुरु वंदना, इष्ट वंदना, देव वंदना, गणेश वंदना ये कैसे करना है, शिव वंदना कैसे करना है, सर्वकार्य साधन सिद्धि मंत्र कैसे जाप कर रहे हैं। उसके बाद अगर आप 9 दिन में इनके कम से कम 21 माला पर डे करते हैं तो आपको उनकी विशेष कृपा प्राप्त होगी। 21 माला पर डे होने के बाद 10वें दिन आपका दशांश हवन जो होगा दशहरे के दिन, उसमें आपको माता भगवती भैरवी और बाबा भैरव के दर्शन ज़रूर होंगे। आपको अब बताते हैं इसमें क्या आपको नियमावली रखनी है।
आप बोलेंगे ज़्यादा नहीं, किसी से भी फालतू की चीज़ें बात नहीं करेंगे, किसी से भी ये साधना अगर आप कर रहे हैं तो शेयर नहीं करेंगे। यहाँ तक कि आप अपने कलीग या बेस्ट फ्रेंड या जो भी आपके मित्र हैं, सहपाठी हैं, उनसे शेयर नहीं करेंगे कि हाँ मैं साधना कर रहा हूँ। आपको जो भी अनुभव होंगे वो आप अपने तक सीमित रखेंगे, साधना के बाद आप बताएंगे, ठीक। और ऐसे लोगों को बताएंगे जो हाँ उसको डिज़र्व करते हैं, ये नहीं कि सबसे बताने लगे मैंने ये कर लिया, मैंने वो कर लिया, ठीक। भोजन पूरा सात्विक होगा आपका नौ के नौ दिन, है ना। भोजन जो जो आपका टाइम रहेगा साधना के आठ घंटे पहले आपको भोजन करके फुर्सत होना है, ठीक। प्याज लहसुन तक नहीं खानी है, हो सके तो जितना हो सके सफ़ेद फल का यूज़ करें, ठीक। शराब आदि से हर चीज़ से दूर रखना है आपको खुद को, नारियल के स्थान पर रखना है बताया जाएगा, विसर्जन कैसे करना है ये बताया जाएगा। दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ब्रह्मचार का पालन, नीचे सोना है। अब नीचे सोना है तो आपको चूना पोतना है, उसके ऊपर से गेरू, या फिर गेरू नहीं मिल पा रहा है तो गोबर, और गोबर नहीं मिल पा रहा है तो गेरू, दोनों एक दूसरे सब्स्टिट्यूट हैं। गोबर बहुत शुद्ध होता है, बहुत अच्छा होता है, लेकिन हाँ गोबर कई जगह नहीं मिल पाता है, इसलिए आप क्या करोगे, गेरू लगाओगे। उसके बाद आपको बताया जाएगा हवन में आम की लकड़ी के साथ क्या क्या लकड़ियाँ लगेंगी। फिर आप जब आप इसका हवन कर देंगे, फिर आप इसको विसर्जन करेंगे। इस कारण से ये काफ़ी ज़्यादा नियम वाली साधना है। नियमावली तो बहुत सारी हैं बाबा भैरव और माता भैरवी की साधना में, लेकिन थोड़े बहुत नियम जितने हम कर सकते हैं वो ज़रूर करेंगे, ठीक। जैसे आप नाखून नहीं काटेंगे, बाल नहीं काटेंगे, दाढ़ी नहीं बनवाएंगे, ठीक। जितना कम हो सके उतना केमिकल का यूज़ करेंगे, ठीक। अपने मतलब जैसे सोप वगैरह का यूज़ तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन जितना कम हो सके उतना केमिकल का यूज़ करेंगे। इसलिए ये साधना बहुत विचित्र है, बहुत अच्छी है, और अगर आपने नौ दिन कर ली तो गारंटी है कि आपके साथ बहुत अच्छी चीज़ें होंगी घटित। आप तंत्र मंत्र से बचेंगे, आप अकाल मृत्यु से बचेंगे, है ना। व्यापार, नौकरी, द्वेष, कलेश, इसके पाठ से, इसके स्मरण बस से मंत्र के आप बहुत सारी चीज़ें कर लेंगे। तंत्र मंत्र काट करने में आप महाविधा बोलते हैं ना कि महाविधा की साधना जो रहती है तंत्र मंत्र काट करने के लिए, तो वो महाविधा के लिए बहुत आप आगे बढ़े बढ़ते जाएंगे। आपको महाविधा की साधना में इससे बहुत बोलना चाहिए कि फलीभूत होंगे। इसलिए अगर आपको साधना चाहिए हो तो आप कांटेक्ट करके इसकी दक्षिणा राशि पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर डाला हुआ है। आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई हो। जय माँ मरी।